Hello students, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बुक नाइन से ट्वेल्थ तक की हिंदी व्याकरण, जिसके अंतर्गत हमने बहुत सारे टॉपिक जो हैं वो कर लिए थे, तत्सम तद्भव, देशज विदेशज, उपसर्ग प्रत्यय। आज हमारा जो टॉपिक है वो है वाक्यांश के लिए एक शब्द। सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जहां भी आपकी हिंदी पूछी जाती है किसी भी कंपटीशन एग्जाम के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा मैं टॉपिक पढ़ाती हूँ तो उससे पहले मैं आपसे ये कहती हूँ कि हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हर टॉपिक दूसरे टॉपिक से कनेक्ट होता है। यदि आप एक टॉपिक पढ़ रहे हैं तो वो आपको दूसरे टॉपिक में भी काम में आता है। तो उपसर्ग प्रत्यय हमने कर लिए थे, तो यहाँ पर भी आप जब वाक्यांश के लिए एक शब्द बनाएंगे तो वहां आपके उपसर्ग जो है वो बहुत देखने को मिलेंगे और आपके काम भी आएंगे। ठीक है, तो आप लोगों ने याद कर लिए होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर एक साइड वाक्यांश है, दूसरे साइड है एक शब्द। सत्य बोलने वाला, सत्य बोलने वाला कौन होता है? सत्यवादी। नेक्स्ट है जो सहनशील हो उसे कहेंगे सहिष्णु। यहाँ आपको शब्द शुद्धि है उसको भी ध्यान में देना है। ये शब्द देखिए सहिष्णु, इसमें ण के ऊपर क्या है? छोटे ऊ की मात्रा। नेक्स्ट है बिना सोच विचार किया हुआ विश्वास, जिसने बिना सोच विचार के ही विश्वास कर लिया है वो है अंधविश्वास। नेक्स्ट है धर्म में निष्ठा रखने वाला, वो है धर्मनिष्ठ। अब देखिए यहाँ पर शब्द धर्म और निष्ठ, इसमें ट नहीं ठा है, ठीक है। धर्म में निष्ठा रखने वाला धर्मनिष्ठ। जो तृप्त ना हो वह कहलाता है अतृप्त, अतृप्त, ठीक है। अब देखिए उपसर्ग हमने किया था तो आपको याद आया होगा, आ उपसर्ग था तो उसका अर्थ क्या था? नहीं, यानी जो तृप्त ना हो वो क्या है? अतृप्त। नेक्स्ट है दो भाषा जान जानने और बोलने वाला, वो है दो भाषीय। अब हमने दो उपसर्ग पढ़ा था तो यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी आपको काम आया। इसीलिए मैं आपसे कह रही थी कि उपसर्ग जो हैं उनको आप बहुत अच्छे से रट लीजिए, याद कर लीजिए, हर जगह आपके वो काम आएगा। दो भाषिया, जो दो भाषा को जान रहा हो। उसके बाद है जिसको अनुभव हो वह है अनुभवी। जो कम खाता हो वह है अल्पाहारी। अल्प धन आहार, क्या बना? अल्पाहारी, ठीक है। तो यहाँ अल्प जिसका अर्थ क्या है? कम। जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो, अतिथि। देखिए दोबारा से आया ये शब्द, क्या आया शब्द? अतिथि, यानी तिथि के आगे लगा अ तो बना अतिथि, यानी जिसके आने की डेट ही निश्चित ना हो वह है अतिथि। जिसे क्षमा न किया जा सके वो है अक्षम्य। यहाँ भी न लगा और क्षम्य, क्या बना? अक्षम्य। तो जिसे क्षमा न किया जा सके। नेक्स्ट है जिसका मूल्य न आंका जा सके वो है अमूल्य, यानी उसका तो कोई मूल्य ही नहीं है। जिसका मूल्य ना हो वो है अमूल्य। जो कानून के अनुसार ना हो वो है अवैध, ठीक है। वैध यानी कि जो कानून के अनुसार हो और उसके आगे अ उपसर्ग लगते ही बन गया अवैध, यानी कि जो कानून के अनुसार ना हो। जो बिना वेतन काम करे वो है अवैतनिक। क्या बना? अवैतनिक, ठीक है। नेक्स्ट है जो कहा न जा सके वह अकथनीय, ठीक है। कथन के आगे आ लगा आ, क्या बन गया? अकथनीय। जिसको गिना न जा सके वो है अगण्य। नेक्स्ट है जो इस लोक का ना हो वो बनता है अलौकिक, ठीक है। जो इस लोक का नहीं है वो क्या है? अलौकिक। जो बच्चों को पढ़ाए, तो ये तो हम सब जानते हैं, जो बच्चों को पढ़ाए वो है अध्यापक। अधिधन आपक अध्यापक। जो अत्याचार करता हो वह तो अत्याचारी कहलाएगा। जिसकी सीमा ना हो असीम। जिसका कोई सहायक ना हो वह है असहाय। जिसकी कोई उपमा ना हो तो वो है अनुपम, ठीक है। जिसकी उपमा ना हो वह है अनुपम। तो यहाँ पर उपमा इसके आगे लगा अनु उपसर्ग, तो क्या बना? अनुपम। नेक्स्ट, जो छोड़ा ना जा सके वह क्या है? अनिवार्य, यानी वो जरूरी है, ठीक है। जो छोड़ा ना जा सके, जैसे आपका पढ़ना अनिवार्य है, आप छोड़ नहीं सकते हैं, तो जो छोड़ा ना जा सके अनिवार्य है। जो संभव ना हो तो बना असंभव। तो यहाँ पर देखिए आपने पहले ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन अब आपने उपसर्ग जब पढ़ लिए हैं तो आपको ध्यान आया होगा और आप इनको बहुत ही इजी कर पा रहे हैं। संभव के आगे आ लगा असंभव। जहां पहुंचा ना जा सके अगम्य, गम्य यानी कि जाना और आ का मतलब नहीं, ठीक है, जहां पहुंचा ना जा सके। जिसका नाम ना हो वह है अनाम। उसके बाद है जो अहिंसा में विश्वास रखे अहिंसावादी, जिसका वर्णन ना किया जा सके अवर्णनीय, जो परिचित ना हो अपरिचित, मन में होने वाला ज्ञान अंतर्ज्ञान, अंतर यानी मन में और ज्ञान यानी जानना, मन में होने वाला ज्ञान अंतर्ज्ञान, आशा करने वाला आशावादी, आलोचना करने वाला आलोचक, ठीक है। अब देखिए आलोचना है न, ना यहाँ पर आलोचना नहीं है। इसी तरीके से आलोचना करने वाला है आलोचक।
ठीक है, ध्यान देना है, जिन शब्दों को मैं दो तीन बार बोलती हूँ इसका मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं वो। आलोचक, क्योंकि हम इन्हीं चीजों पर ध्यान नहीं देते हैं और एग्जामिनर जो है वो ऐसे ही वर्ड आपके एग्जाम में लेकर आते हैं जो कि आपने बहुत कम ध्यान दिए हों। नेक्स्ट देखिए, जो अपनी ओर आकृष्ट करे आकर्षक, जो अपनी जीवनी लिखे आत्मकथाकार, जो अपनी जीवनी लिखे तो वो क्या है? आत्म यानी खुद की कथाकार, कथा लिखने वाला, जो अपनी जीवनी लिखे आत्मकथाकार, आज्ञा मानने वाला आज्ञाकारी, नई खोज करना आविष्कार। ठीक है, अब एग्जाम में दे दिया जाएगा कि नई खोज करना यानी खोजी, खोजकर्ता, तो नई खोज की है तो वो क्या है? आविष्कार, आविष्कार करना। जो नए जमाने का हो आधुनिक, दूसरे देश से मंगाना तो वो क्या है? आयात। ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक। ठीक है, दूसरे देश में भेजना वो क्या कहलाएगा? निर्यात। और ईश्वर में विश्वास न रखने वाला क्या बनेगा? नास्तिक। दूसरों का आभार मानने वाला आभारी या कृतज्ञ। ठीक है, जो दूसरों का आभार माने वो क्या है? आभारी या कृतज्ञ। दोनों ही वर्ड आपको ध्यान देने हैं। छोटा भाई अनुज, तो ये इस शब्द को मैंने आपको बताया था कि जा होता है जन्म लेने वाला और अनु का होता है पीछे। इसी तरीके से बड़ा भाई अग्रज, जा यानी जन्म लेना और अग्र यानी आगे, तो यहाँ पर बाद में जन्म लेने वाला अनुज है और पहले जन्म लेने वाला है अग्र। आकाश में दिखाई देने वाला सात रंगों का धनुष इंद्रधनुष। दूसरों से ईर्ष्या करने वाला ईर्ष्यालु। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, य के ऊपर र है, ठीक है, ईर्ष्यालु। जिसका हृदय विशाल हो उदार, जो ऊपर कहा गया हो उपर्युक्त, जो बाद में अधिकारी बने उत्तराधिकारी। जहां दवाई मिलती है या इलाज होता है तो वो क्या है? औषधालय, औषध का आलय यानी जहां औषधि मिलती हो, औषधालय। कलाकारों द्वारा बनाई गई वस्तु कलाकृति। जो अपने काम में होशियार हो तो वह है कार्य कुशल, यानी कार्य में जिसे कुशलता प्राप्त हो वह है कार्य कुशल। जो कार्य कष्ट सहन कर किया जाए कष्ट साध्य, ठीक है? जो तकलीफ़ में रहकर और फिर किया जाए वो कार्य कष्टदाय, कष्ट साध्य होता है। मिट्टी के बर्तन बनाने वाला कुम्हार होता है। गलत मार्ग पर चलने वाला कुमार्गी, कु यानी गलत, कु यानी बुरा, ठीक है? तो बुरा मार्ग पर जो चलेगा तो वो क्या है? गलत मार्ग पर चलने वाला कुमार्गी। ऊँचे कुल में जन्म लेने वाला कुलीन। अब देखिए, कुमार्गी में कु कु का अर्थ था गलत या बुरा, और यहाँ देखिए ऊँचे कुल में जन्म लेने वाला कुलीन, यहाँ कु का अर्थ है ऊँचा कुल। तेज बुद्धि वाला कुशाग्र बुद्धि, किए गए उपकार को मानने वाला कृतज्ञ, किए गए उपकार को मानने वाला कृतज्ञ। तो हमने अभी पढ़ा था जो दूसरों का उपकार मानता हो, इसी तरीके से किए गए उपकार को मानने वाला कृतज्ञ। दूसरों के उपकार को जो नहीं माने वो क्या है? कृतज्ञ, ठीक है। बुरे कामों के लिए प्रसिद्ध कुख्यात, कु का अर्थ क्या था? बुरा, और ख्यात का अर्थ प्रसिद्धि। तो जो बुरे कामों के लिए प्रसिद्ध हो वो कुख्यात। जो कड़वा बोलता हो कटुभाषी। नेक्स्ट देखिए सिक्सटी पर, जहाँ कलपुर्जे बनाए जाते हैं वह कहलाता है कारखाना। जो अंदर में से खाली हो खोखला, जो अंदर से खाली हो खोखला। जिसके हाथ में चक्र हो चक्र पाणी। अब यहाँ आपको ध्यान देना है शब्द चक्र पाणी, पाणी में छोटी ई की मात्रा है। जो किसी को न सुहाता हो खटकना, जो किसी को नहीं सुहाएगा तो वो खटकेगा, इसका मतलब जो किसी को ना सुहाता हो उसका है अर्थ खटकना, उसे क्या कहेंगे? खटकना। सामान खरीदने वाला ग्राहक या खरीदार। गणित के बारे में जानने वाला गणितज्ञ, ज्ञ का मतलब है जानने वाला, और गणित आगे लग गया तो गणितज्ञ बन गया। जो गणना योग्य हो गणनीय। आकाश को छूने वाला गगनचुंबी। जो गुप्त बातों का पता लगाए तो वो है गुप्तचर। छिपाने योग्य बातें गोपनीय। गायों को पालने वाला गोपाल, गो का मतलब गाय और पाल का मतलब पालने वाला, तो वो कौन है? गोपाल। गायों को चराने वाला ग्वाला। गायों में रहने वाला ग्रामीण।
तो यहाँ पर आपने ध्यान दिया कि गायों को चराने वाला है ग्वाला और गायों को पालने वाला है गोपाल। गायों में रहने, गाँवों में रहने वाला ग्रामीण, नगर में रहने वाला नागरिक। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए शहर में रहने वाला शहरी होता, यहाँ पर क्या आया है? नगर में रहने वाला नागरिक। तो जैसा वाक्यांश होगा तो वैसा ही उसका शब्द बनेगा। नेक्स्ट देखिए, बीमार का इलाज करने वाला चिकित्सक, जो चित्र बनाता हो चित्रकार, चक्र के आकार में सेना की रचना करना चक्रव्यूह, छात्रों के उपयोग में आने वाला सामान छात्रोपयोगी। नेक्स्ट है, छात्रों को दिया जाने वाला अनुदान या राशि क्या कहलाती है? छात्रवृत्ति। ठीक है, छात्रों को दिया जाने वाला अनुदान या राशि क्या कहलाती है? छात्रवृत्ति। जल में रहने वाला जीव जलचर, जो जल में चरे, जल में जो रहे वह है जलचर। जिसने इंद्रियों को वश में कर लिया हो जितेंद्रिय, क्या कहलाते हैं? जितेंद्रिय। जन्म से अंधा, अब देखिए यहाँ पर जन्मांध, क्या है? जन्मांध। ठीक है, जो जन्म से अंधा है उसे कहेंगे जन्मांध। जिसमें जानने की इच्छा हो जिज्ञासु। ज्योतिष विद्या का ज्ञान रखने वाला ज्योतिषी, जिसे देखकर डर लगे डरावना, तप करने वाला तपस्वी। दूर की सोचने और देखने वाला दूरदर्शी, जो देखने योग्य हो दर्शनीय। ठीक है, जो देखने योग्य हो वो क्या बना? दर्शनीय। अब यहाँ पर देखिए, दर्शनीय में दर्शन धन ईय, ऐसा संधि विच्छेद नहीं है। यहाँ पर क्या है? यहाँ जो मूल शब्द है वो है दृश्य। क्या है? दृश्य। ठीक है, दृश्य में अनीय प्रत्यय लगा है। यहाँ पर क्या लगा है? दृश्य में अनीय प्रत्यय लगा है और बना दर्शनीय। ठीक है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। जिस पुत्र को गोद लिया हो दत्तक, जहाँ पहुँचना कठिन हो दुर्गम। जो यहाँ पर देखिए दुर्गम, यहाँ पर उपसर्ग जो है वो दो नहीं है, हमने क्या पढ़ा था? दुर, दुर धन गम। जो समझने में कठिन हो दुर्बोध, जिसका आचार विचार अच्छा ना हो तो वो क्या है? दुराचारी। चलिए इसके बाद के जो वाक्यांश हैं वो हम कल करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.